हेलो स्टूडेंट, आज के वीडियो में हम थ्री पॉइंट स्टार्टर के साथ डीसी कंपाउंड मोटर को किस तरह से कनेक्ट किया जाता है और उसे चलाया कैसे जाता है उस मोटर को, इसके बारे में समझते हैं। यहाँ पर हमने एक डीसी कंपाउंड मोटर ली है, इसका सर्किट डायग्राम दिया हुआ है यहाँ पर। इसमें सीरीज फ़ील्ड वाइंडिंग दी हुई है, आर्मेचर दिया हुआ है और शंट फ़ील्ड वाइंडिंग दी हुई है। सीरीज फ़ील्ड वाइंडिंग के दो टर्मिनल हैं, वाई वन और वाई टू। आर्मेचर के दो टर्मिनल हैं, ए वन और A two. Shunt field winding के दो टर्मिनल दिए हैं, जेड वन और जेड टू। आपको इस प्रकार से इसे कनेक्ट करना है क्योंकि ये कंपाउंड मोटर है। कंपाउंड मोटर को इस तरीके से जोड़ा जाता है, इस तरीके से उसके कनेक्शन किए जाते हैं और यहाँ से आप उसको डायरेक्ट सप्लाई देते हो तो ये स्टार्ट हो जाएगी। फिर ये कंपाउंड मोटर को आपको डायरेक्ट नहीं चलाना है, स्टार्टर को के साथ में चलाना है आपको इसे। तो इसमें स्टार्टर किस प्रकार से लगाएँगे, किस तरीके से स्टार्टर को जोड़ा जाएगा, उसके बारे में समझते हैं। मोटर के बॉक्स में जहाँ टर्मिनल लगे होते हैं वहाँ आपको छः टर्मिनल दिखाई देंगे। अब छः टर्मिनल में से दो टर्मिनल वाई वन और वाई टू ये सीरीज फ़ील्ड वाइंडिंग के हो गए, ये आर्मेचर के दो टर्मिनल हो गए ए वन और ए टू। ये शंट फ़ील्ड वाइंडिंग के दो टर्मिनल हो गए जेड वन और जेड टू। यहाँ पर आपको स्टार्टर दिया हुआ है, स्टार्टर थ्री पॉइंट स्टार्टर लिया है, इसलिए यहाँ पर थ्री पॉइंट स्टार्टर यूज़ करना है आपको, क्योंकि हम थ्री पॉइंट स्टार्टर के साथ कनेक्शन कर रहे हैं। इसके साथ आप फोर पॉइंट स्टार्टर के साथ भी इस मोटर के कनेक्शन कर सकते हो। अब इसे देखिए यहाँ पर ये किस प्रकार से कनेक्ट किया गया हुआ है और किस तरीके से इसके कनेक्शन किए गए हैं टर्मिनल पर। तो यहाँ पर देखिए इस चित्र में Y1 जो है वो Z1 के साथ में जुड़ा हुआ है और इसी में से एक कनेक्शन बाहर निकला हुआ है। ज़रूरी नहीं कि यहाँ पर माइनस पॉइंट आप दो, यहाँ प्लस पॉइंट भी दे सकते हो और यहाँ पर माइनस पॉइंट भी दे सकते हो। सप्लाई आप दोनों तरफ में से किसी भी तरफ दे सकते हो। अगर आप इसमें सप्लाई चेंज करते हो तो आपको यहाँ पर भी पूरा सर्किट, ये जो पूरा कनेक्शन है ये पूरा ही चेंज करना पड़ेगा। इसलिए जिस प्रकार से यहाँ कनेक्शन दिए हुए हैं, जिस प्रकार से सप्लाई दी हुई है, उसी प्रकार से आपको इसके कनेक्शन करना है, यहाँ टर्मिनलों के कनेक्शन करना है। तो यहाँ पर देखते हैं वाई वन और जेड वन जो है वो दोनों शॉर्ट करके इसमें माइनस के लिए बाहर निकाला गया है। तो यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर भी देखिए जो पहला टर्मिनल है वाई वन है, किसके साथ में शॉर्ट है, जेड वन के साथ में शॉर्ट है और यहीं से एक कनेक्शन माइनस के लिए बाहर निकला हुआ है। इसके बाद आगे देखते हैं वाई टू ए वन के साथ में शॉर्ट है, यहाँ पर भी देखते हैं वाई टू ए वन के साथ में शॉर्ट है और इसे छोड़ दिया गया है। यहाँ पर देखिए इस प्रकार से कनेक्ट किया गया है, तो इसे छोड़ देना है आपको। इसके बाद यहाँ पे आर्मेचर का दूसरा पॉइंट जो दिया है ए टू, ये जेड टू से शॉर्ट है और वहीं से एक कनेक्शन बाहर निकाला गया है। बट हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें स्टार्टर लगाना है। तो स्टार्टर लगाने के लिए हमें ये दो पॉइंटों को छोड़ देना है, इन्हें शॉर्ट नहीं करना है क्योंकि आपको इसको स्टार्टर के साथ कनेक्ट करना है। स्टार्टर के साथ कनेक्ट करके इस मोटर को चलाना है। तो ये दो पॉइंट को आप छोड़ देंगे, उसी में आपको स्टार्टर कनेक्ट करना है। तो स्टार्टर किस प्रकार से कनेक्ट किया गया है, यहाँ से इसको प्लस पॉइंट दिया गया है। स्टार्टर में तीन पॉइंट होंगे, एल, ए और जेड। एल वाला जो पॉइंट है वो इसे प्लस पॉइंट देना है। ए वाला जो टर्मिनल है स्टार्टर का उसे ए टू के साथ में जोड़ देना है। वैसे ही स्टार्टर का जेड वाला जो पॉइंट है उसे जेड टू के साथ में जोड़ देना है, मतलब शंट फील्ड वाइंडिंग के दूसरे टर्मिनल के साथ जोड़ देना है। तो सेम इसी को देखकर आपको यहाँ पर कनेक्शन करना है। आप अगर यहाँ पर कुछ भी चेंज करते हैं तो आपको यहाँ पर भी चेंज करना पड़ेगा। अब इसके बाद यहाँ देखिए, यहाँ मोटर के साथ पूरा दर्शाया गया है। यहाँ से हमने इसको डीसी सप्लाई दी है, ये आईसीडीपी लगी हुई है। आईसीडीपी को जैसे ही ऑन करते हैं, यहाँ पर एक वोल्ट मीटर लगाया गया रीडिंग लेने के लिए, पैरेलल में लगा हुआ है। फिर एक एम्पियर मीटर लगा हुआ है जो कि सीरीज में लगा हुआ है। इसके बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ से पॉजिटिव और नेगेटिव किस प्रकार से गए हैं। पॉजिटिव वाला पॉइंट ऊपर की तरफ चला गया है, एल वाले पॉइंट पे स्टार्टर डायरेक्ट चला गया, जैसे ही अपन ने यहाँ पर देखा था अभी। एल वाला जो पॉइंट है वो इस पर भी डायरेक्ट चला गया है। वैसे ही यहाँ पर स्टार्टर और मोटर को जोड़कर बताया गया है। यहाँ पर देखिए जेड वन वाई वन के साथ में शॉर्ट है और उसी में से एक कनेक्शन बाहर निकला हुआ है माइनस के लिए। फिर ए वन वाई टू के साथ में शॉर्ट है और इसे छोड़ दिया गया है, यहाँ से कोई कनेक्शन बाहर नहीं निकाला गया है, इन्हें शॉर्ट करके छोड़ दिया गया है। फिर ए टू वाला जो पॉइंट है, ए टू वाला पॉइंट से सीधा स्टार्टर का ए पॉइंट कनेक्ट है, ए टर्मिनल कनेक्ट है। वैसे ही जेड टू से स्टार्टर का जेड वाला पॉइंट कनेक्ट है। तो सेम कनेक्शन है, बस इसको अगर आपको क्या करना है, एक सेफ्टी के साथ अगर इस मोटर को आपको चलाना है तो ये सारी चीज़ें लगाना इम्पॉर्टेंट हो जाती हैं। इसके बाद वाले वीडियो में हम जिस प्रकार से आपने अभी थ्री पॉइंट स्टार्टर के साथ ये कनेक्शन देखा कंपाउंड मोटर का, उसी प्रकार से इसके बाद वाले वीडियो में हम फोर पॉइंट स्टार्टर के साथ इस मोटर का कनेक्शन किस प्रकार से किया जाता है इसके बारे में समझेंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.